हेलो एवरीवन, आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करता हूं ठीक होंगे। दोस्तों, Dr Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या उत्तर प्रदेश की तरफ से एक और नई नोटिफिकेशन जारी की गई है। इस नोटिफिकेशन में जैसा कि आपको बता दूं मैं क्या बताया गया है, एमडी और एमएस के जो मेन 2023 के एग्जामिनेशन हैं, साथ ही में आपके एमबीबीएस के जो आपके थर्ड प्रूफ के पार्ट वन के 2023 की जो परीक्षाएं संपन्न कराई जाने हेतु थी, उनके ऑनलाइन आवेदन फॉर्म से जुड़ी अपडेट आई हुई है और इसी अपडेट को आपके लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए बात करते हैं जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है Dr Ram Manohar Lohia Awadh विश्वविद्यालय अयोध्या उत्तर प्रदेश की तरफ से। तो दोस्तों, अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा, साथ ही में बेल नोटिफिकेशन ऑन कीजिएगा जिससे नई वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलती रहे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपका मेंशन किया गया है अधिसूचना। ये नोटिफिकेशन आज अभी-अभी आई हुई है। बताया जा रहा है एतद द्वारा सभी संबंधित को सूचित किया जाता है कि MD MS main 2023 and MBBS third proof part one 2023 supplementary की जो परीक्षाएं संपन्न कराए जाने हेतु ऑनलाइन परीक्षा आवेदन फॉर्म परीक्षा शुल्क दिनांक 4 जुलाई से लेकर 12 जुलाई तक जमा किए जाएंगे। कहने का दोस्तों कि अगर अभी तक आपने एग्जामिनेशन फॉर्म को नहीं फिल कर पाए हैं जो आपके परीक्षाएं कराई जाने वाली हैं, तो उसे आप फटाफट अप्लाई कर लीजिए। कब तक है डेट? 4 जुलाई से 12 जुलाई तक जमा किए जाएंगे। उसी के संबंध में और क्या बताया जा रहा है ये देखिए, लिखा है तत्संबंधी संस्थान विभाग से अपेक्षा की जाती है कि पूरित परीक्षा आवेदन पत्रों का वेरिफिकेशन प्रधानाचार्य के माध्यम से इस आशय का शपथ पत्र प्रस्तुत करें कि समस्त पूरित छात्रों के आवेदन पत्र एनएमसी और एमसीआई एवं नीट की सूची के मानकानुसार संस्थान में प्रवेश होने पर ही मेरे द्वारा प्रमाणित किए जाएंगे। कहने का दोस्तों साफ साफ ये भी बताया जा रहा है कि एनएमसी या एमसीआई एवं नीट की सूची के अनुसार ही संस्थान में प्रवेश होने, होने पर भी मेरे द्वारा ही प्रमाणित किए जाएंगे, ऐसा प्रधानाचार्य जी का कहना है। फिर आपको बताया जा रहा है कि 13 जुलाई तक करते हुए छात्र छात्रों को संबंधित सूची परीक्षा विभाग में 14 जुलाई तक सुनिश्चित कर लें। अगर आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो आप 14 जुलाई तक फॉर्म को सबमिट भी कर दीजिए अपने विभाग में, जो भी आपके टीचर हैं उस भी क्लास टीचर या प्रधाना प्रधानाचार्य समझ सकते हैं या प्रधानाध्यापक समझ सकते समझ सकते हैं, उनको आप अपना जो भी पेपर्स है, डॉक्यूमेंट्स है वो सबमिट कर दें। और इसमें एक चीज़ और बताई जा रही है, अगर किसी भी प्रकार की त्रुटि होती है फॉर्म को भरते समय, अगर किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आती है, जैसे आपका नाम हो गया या पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, किसी का भी नाम हो गया, अगर इन संबंधित में त्रुटि रह जाती है तो वह स्वयं आपकी जिम्मेदारी होगी। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप सभी को कोई भी अपडेट होती है तो हमारे द्वारा आप सभी के बीच में प्रस्तुत की जाती है। और अगर आप चाहते हैं इस तरीके से वीडियो पाना तो चैनल से जुड़े रहिएगा। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। ओके, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।